Welcome back to our YouTube channel G B T G K by trick channel में आप सभी का पुनः स्वागत है। चलिए दोस्त, आज हम बताएंगे आखिर final cut off R R B R R C Hajipur R R C Hajipur का फाइनल कट ऑफ जैसा कि देखने को मिला है। एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ था सत्रह अगस्त अगस्त से, सत्रह अगस्त अठारह अगस्त एग्ज़ाम चला था। उन्नीस, बीस और इक्कीस अगस्त को एग्ज़ाम नहीं था। फिर बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस अगस्त एग्ज़ाम चला था फर्स्ट फेज़ का। फर्स्ट फेज़ में आरआरसी हाजीपुर, सिकंदराबाद और वेस्टर्न रेलवे मुंबई का एग्ज़ाम हुआ था। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चर्चा करेंगे आरआरसी हाजीपुर, क्योंकि जहाँ पे ज़्यादा कंपटीशन है सबसे पहले उसकी चर्चा कर लेते हैं। उसके बाद आज के इस वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वेस्टर्न मुंबई। आज से पहले भी मैंने सेफ स्कोर के बारे में एक वीडियो बनाया था। एक्चुअली सेफ स्कोर वही रहने वाला, लेकिन ये सब स्कोर तब फेल हो जाता है जब फर्जीवाड़े का मामला सामने आता है। जैसा कि आजकल देखने को मिल रहा है, 124 स्टूडेंट गिरफ्तार हुआ है फर्जीवाड़े के मामले में। तो हो सकता है कि कट ऑफ हाई करवा दे, लेकिन ये एक्सेप्शन है। हम 100% में फाइव टू सिक्स या सेवन या टेन परसेंट रख ले, इस तरह के काम होता है, ठीक है। नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट क्वालिफाई करते हैं on the basis of his merit. तो यहाँ पे हम चर्चा करेंगे कट ऑफ के बारे में, और ये बता रहा हूँ कि ये इस यह फाइनल कट रहने रहने वाला है, same to same cut off दिखने को मिलेगा। ऐसे मैंने ये कट ऑफ तैयार आ, करने में लगभग तीन से चार दिन लगाया है। सारा एनालिसिस, टोटल पोस्टमार्टम क्या है, मैंने कैसे क्या होगा, कहाँ से कितना है सीट, कितना वैकेंसी है, क्या है, कितने स्टूडेंट अप्लाई किए हैं, कितने स्टूडेंट एग्ज़ाम दिए हैं, कितना एवरेज स्कोर क्या है, कितना अटैम्प्ट किए हैं, टोटल रॉ स्कोर कितना बन रहा है, पोल पोल लगभग चालीस बयालीस हज़ार स्टूडेंट का पोल आ, किसी भी दूसरे चैनल से लिया है, बाद बाकी कहीं से भी सारा डाटा कलेक्शन करके मैंने ये वीडियो आप लोगों के पास लेके आए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हाजीपुर का फाइनल कट ऑफ। ये कट ऑफ जैसा कि यहाँ पे दिखने को मिल रहा है, सेम टू सेम ताल ठोक के। इसके बाद ना तो ज़्यादा ना ही कट कम कट ऑफ रहने वाली किसी भी वीडियो में। आज के बाद देखिएगा जितना वीडियो निकलेगा यूट्यूब कट, खास करके यूट्यूब पर कट ऑफ के बारे में, तो यह इसी यही रेंज रहने वाला है, कॉपी पेस्ट करेगा सब, ठीक है। इस वीडियो के देखने के बाद हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, आप कट ऑफ का वीडियो मत देखिए अपने जॉन का, अपने आरआरसी का, यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो, क्योंकि इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने वाली, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे एक इस पोल के बारे में, ये रेलवे ग्रुप डी पहले फेज़ में आपका कितना अटेम्प्ट था, एक यूट्यूबर एजुकेशनल यूट्यूबर ने पोल किया था, तो इसमें लगभग अट्ठारह हज़ार स्टूडेंट ने वोट किया है, ठीक है, जिसमें से नाइन अटैम्प्ट बता रहा है, नाइन्टी प्लस ग्यारह परसेंट, अस्सी परसेंट, अस्सी प्लस दस परसेंट, सत्तर प्लस उन्नीस परसेंट, साठ प्लस साठ परसेंट, यानी कि मैक्सिमम सिक्सटी परसेंट। हम सेवेंटी प्लस देखें, ये इतना स्टूडेंट अटैम्प्ट है। अटैम्प्ट में मिनिमम हम बता सकते हैं, नहीं भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम पंद्रह बीस क्वेश्चन गलत करते हैं स्टूडेंट करने को तो, लेकिन एक एवरेज अटेम्प्ट, एवरेज अटेम्प्ट जो है ये मिला जुला करके ठीक ठाक है, अस्सी सत्तर के आसपास, लेकिन रॉ रॉ मार्क्स इन लोगों का कम से कम काट करके, निगेटिव काट करके साठ पैंसठ सत्तर के आसपास आएगी, ठीक है। चलिए इस पर बाद में चर्चा करेंगे, फाइनली पहले सही उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। ये मास सर्वे है, ठीक है। इससे पहले भी मैंने बताया था कट ऑफ, उससे पहले किसी भी प्रकार का वीडियो का टेलीग्राम से पीडीएफ के लिए या कोई नोटिफिकेशन जो इमीडिएटली फटाफट दिया जाता है वो टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया जाता है। तो बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप टेलीग्राम चैनल पे आ, से जुड़ जाइए, ठीक है। और एक रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो देखने से पहले या अभी तक आप यदि पहुंच चुके हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि इस सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए, क्योंकि यही मेरा आसरा है। Thank you. चलिए आगे बढ़ते हैं, देखेंगे कि एक पोल हुआ था, ठीक है, इसमें बयालीस हज़ार, यहाँ पे देखिए इकतालीस हज़ार नौ सौ संतानवे, यानी कि बयालीस हज़ार स्टूडेंट ने वोट किया था, जिसमें सबसे पहले ये टॉप ट्रेंडिंग जीके द्वारा पोल किया गया था, तो ये क्रेडिट उनको जाता है। Railway group D first phase exam खत्म हो चुका है। अब बताने हैं इसमें कि कितना सवाल सही हो रहे हैं, लगभग अनुमान, ये अनुमान है, एक एक्सपेक्ट है, एक्सपेक्ट है, ठीक है। तो 90 प्लस लगभग पैंतीस सौ अड़तीस स्टूडेंट ने अटेम्प्ट किया है, ठीक है। अटेम्प्ट किया है, सेफ स्कोर नहीं है, रॉ नहीं है, आफ्टर निगेटिव नहीं है, ये निगेटिव भी हो सकता है। उसके बाद चार परसेंट यानी कि चौदह सौ चौवालीस स्टूडेंट ने पचासी से नब्बे के बीच स्कोर किया है, यानी कि अटेम्प्ट किया है। ठीक ऐसा ही आप देख सकते हो पचहत्तर से अस्सी के बीच सात परसेंट, नब्बे से पचहत्तर के बीच नौ परसेंट, उसके बाद चौदह परसेंट है पैंसठ से सत्तर के बीच मैक्सिमम स्टूडेंट। मैक्सिमम स्टूडेंट जो अटेम्प्ट किया है वो पैंसठ से सत्तर परसेंट के बीच, यानी परसेंट नहीं, इतना क्वेश्चन है, यानी पैंसठ से सत्तर क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। इसमें कितना लोग हैं देख लीजिए, ये संतावन सौ चौहत्तर स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने पैंसठ से सत्तर के आसपास या बीच अटैम्प्ट ही किया है। उनका मान के चलते पाँच सात दस नंबर निगेटिव होगा, फिर उस निगेटिव के बदले आ, कुछ मार्क्स कटेंगे, दो तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, तो मिला जुला के दस पंद्रह नंबर, आठ दस नंबर ये कटेंगे। तो वही एवरेज स्कोर 55 टू 60, ठीक है, हम लेके चलते हैं। उसके बाद जिनका भी एग्ज़ाम नहीं हुआ है उनका स्कोर है। चलिए आप जो मेन मुद्दा है, मेन फैक्ट है, उस पर हम चलते हैं। ये सब मैंने दिखा दिया क्या कैसे रहा, कहाँ पे रहा, कितना स्टूडेंट कितना अटैम्प्ट किए। अब हम स्टार्ट करते हैं टोटल जो रियलिटी है, फैक्ट है, उस पर चर्चा करेंगे। हम ये वीडियो आपको खुश करने के लिए नहीं बना रहे, बल्कि जो रियल है, एक्चुअल कट ऑफ रहने वाली है, जो रियल में कंपटीशन है, हम उसके ऊपर चर्चा करेंगे। क्योंकि इस वीडियो को बनाने में लगभग तीन से चार दिन लगा है, सारा एनालिसिस करने में बस बहुत मेहनत लगा है। आपसे यही रिक्वेस्ट है, पूरा वीडियो देखिए, स्किप मत करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, ठीक है। शेयर करना ना भूलिए, आप लोग शेयर नहीं करते हैं और वैसे ही छोड़ देते हैं। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, कम से कम पाँच लोगों को शेयर करिए आप जिसे जानते हैं, या तो किसी ग्रुप में या कहीं पे, ठीक है। डाटा सही होनी चाहिए, कहीं से भी मिले। ये चैनल स्टार्टिंग में ऐसा नहीं है कि कोई भी चैनल स्टार्टिंग में ही बूस्ट कर जाता है। स्टार्टिंग में नॉलेज तो सबके हिसाब से रहता है, किसी को स्टार्टिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, लेकिन कोई नहीं, एक्चुअल फैक्ट डाटा लेके हम आए हैं जो कि आप लोग पूरा सेटिस्फाइड हो जाओगे, ठीक है। नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे, देखिए गौर से देखिएगा, यहाँ से मैंने स्टार्ट करा है। ये Rrc हाजीपुर है, कहाँ है? Rrc Hajipur. इसमें टोटल वैकेंसी कितनी है? पैंतीस सौ तिरसठ, यानी कि three thousand five hundred sixty three vacancy है, three five six three vacancy है, ठीक है। ये फाइनल यानी कि मैक्सिमम कैंडिडेट कितना लिया जाएगा इसमें, पैंतीस सौ तिरसठ ही कैंडिडेट को सिलेक्ट किया जाएगा फाइनली, ठीक है। अब चर्चा करेंगे यूआर इसमें कितना है। तो यूआर के लिए यूआर में टोटल कैटेगरी आ जाते हैं तो तेरह सौ उनहत्तर यानी कि वन थ्री सिक्स नाइन, ठीक है। ओबीसी में कितना है? नौ सौ छप्पन कैंडिडेट ओबीसी का सीट है, ठीक है, कैंडिडेट नहीं सीट है टोटल। एससी में कितना सीट है? पाँच सौ पचपन, five hundred fifty five. E W S में तीन सौ अट्ठाईस सीट है और एसटी में तीन सौ पच्चीस सीट है। इतना सीट है हाजीपुर में टोटल, ठीक है। और ये कैटेगरी वाइज मैंने बता दिया अभी। टोटल सीट कितना है? पैंतीस सौ तिरसठ है। तो ये है फाइनल सिलेक्शन के लिए मेरिट के बाद, ठीक है। मेरिट के बाद जो फाइनल सिलेक्शन होएगी उसमें ये आ, इतने कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे। आखिर इससे पहले जो PT, PET physical efficiency test यानी कि दौड़ दौड़ लिया जाएगा, दो प्रकार के होगा, एक पैंतीस किलो उठा करके दौड़ना होगा सौ मीटर दो मिनट में, और एक है चार मिनट दस सेकंड या पंद्रह सेकंड ऐसा कुछ है, उसमें एक किलोमीटर दौड़ना है, ठीक है।
उसके बाद ये फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट यानी कि दौड़ के लिए तीन गुना कैंडिडेट को बुलाएंगे। तो ये इसका हम यदि पैंतीस सौ तिरसठ का तीन गुना करते हैं तो टोटल दस हज़ार छः सौ नवासी कैंडिडेट होता है। यानी इतना कैंडिडेट को सिलेक्शन करना है किसके लिए, पीईटी के लिए। ये पीईटी के लिए सिलेक्शन करना है, total candidate for physical, physical के लिए, पीईटी के लिए, ठीक है। गौर से सुनिएगा दोस्त, इससे पहले आपको ना तो ऐसा कोई बताया होगा ग्रुप डी के एक्चुअल कटऑफ के बारे में, हो सकता है भविष्य में बताए, मुझसे भी बेहतर है, हर कोई हर किसी से बेहतर है, लेकिन ये एग्जैक्ट एक्चुअल फैक्चुअल डाटा है, ठीक है। ये कट ऑफ का पूरा पोस्टमार्टम है, गौर से, से देखिएगा, ये सेम टू सेम रहने वाला, कोई इधर उधर नहीं। यदि इतना आपका सेफ स्कोर है तो प्लीज़ अभी से लग जाइए आप अपने दौड़ में, फिजिकल में, ठीक है। कट ऑफ देखने की कोई आवश्यकता नहीं। नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे टोटल अप्लाई कितना किया है। सब कुछ मायने रखता है, कट ऑफ वैसे डिसाइड नहीं होता है कि ऐसे जाकर के बोल दे प्रीवियस ईयर इतना गया था और इतना हम बोल दे कि इतना कट ऑफ बावन चला जाएगा, पचपन चला जाएगा, साठ चला जाएगा, ऐसा कट ऑफ नहीं होता है। कट ऑफ के लिए एक मुद्दा, एक मेन फैक्ट होनी चाहिए, आखिर कहाँ से कट ऑफ कैसे डिसाइड होगा। तो कट ऑफ सबसे पहले हम देखेंगे कि टोटल अप्लाई कितना किया था हाजीपुर जोन से, ECR Hajipur से, तो सन पाँच लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ चालीस कैंडिडेट इतना अप्लाई किया था, सभी कैटेगरी मिला करके। हम टोटल कैटेगरी वाइज नहीं करते हैं, ठीक है। उसके बाद एग्ज़ाम कितना स्टूडेंट ने दिया है, एग्ज़ाम अपीयर, एग्ज़ाम में कितने स्टूडेंट अपीयर हुए हैं, तो टोटल लेके चलते हैं पचपन परसेंट। थोड़ा बहुत डिफर होगा क्योंकि एक्चुअल डाटा अभी नहीं आया है रेलवे की तरफ से, तो हम पचपन परसेंट, लोग पैंतालीस बता रहे हैं, चालीस बता रहे हैं, पचास बता रहे हैं, लेकिन हम पाँच परसेंट एक्स्ट्रा लेके चलते हैं जिससे कोई भविष्य में दिक्कत ना हो, आप सेफ महसूस करिए, ठीक है। तो इसका पचपन परसेंट यानी तीन लाख पंद्रह हज़ार तीन सौ सैंतीस कैंडिडेट एग्ज़ाम दिए हैं, ठीक है, अपीयर हुए एग्ज़ाम में। तो इस हिसाब से कंपटीशन पर सीट कितना है, किसके हिसाब से, इसके हिसाब से, इसके हिसाब से कंपटीशन पर सीट जो है वो एक सौ इकसठ है। आपने इस आज से पहले जो भी कट ऑफ का वीडियो देखे होंगे उस पर बताया जा रहा होगा, होगा कि मतलब एक सौ इकसठ का कंपटीशन है हाजीपुर में। तो ये रियल कंपटीशन नहीं है, पर सीट कंपटीशन नहीं है। पर सीट कंपटीशन अब डिसाइड होगा किसके हिसाब से, पर सीट कंपटीशन डिसाइड होगा अब इकतीस तीन लाख पंद्रह हज़ार तीन सौ सैंतीस कैंडिडेट के हिसाब से। इस हिसाब से पर सीट एक्चुअल जो कंपटीशन है पीटी के लिए टोटल 29.5 यानी कि 30 पर, पर सीट, मानी एक स्टूडेंट तीस स्टूडेंट को, एक स्टूडेंट तीस स्टूडेंट के साथ कंपटीशन करेगा, ठीक है।
यानी कि हमको यदि ग्रुप डी में सिलेक्शन लेना है पीटी के लिए तो हमें 30 स्टूडेंट के साथ कंपटीशन करना है, उसको पीछे करना है, जाकर के मेरा सिलेक्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम फाइनल मेरिट के लिए यदि बात करेंगे तो मेरिट के लिए थोड़ा हाई कंपटीशन है। हाई कंपटीशन क्यों है? ये 88.5 यानी कि 88 कैंडिडेट के साथ मेरा कंपटीशन है। अब पूछोगे कैसे? तो ये जो 29.5 है ये दस हज़ार छः सौ नवासी, छः सौ नवासी इस हिसाब से जो पीटी के लिए है, इसमें 3 गुना लेना है, लेकिन फाइनल सिलेक्शन इसका 1/3 लेना है, यानी पैंतीस सौ तिरसठ कैंडिडेट को ही लेना है। तो हम पर सीट कंपटीशन इतना हो जाएगा लास्ट में जाकर के, ठीक है। लेकिन इसके इसमें भी थोड़ा करेक्शन होगा। ये इतना कैंडिडेट जो सिलेक्शन होगा उसमें हम डिवाइड करेंगे। यहाँ आपको थोड़ा हिंट दे देते हैं, पैंतीस सौ तिरसठ से आपको डिवाइड करनी है। क्या करनी है हम अब चलिए दिखा देते हैं आपको कैलकुलेटर पर जाकर। यहाँ आप देखेंगे तो 3 कैंडिडेट के हिसाब से कंपटीशन रह जाएगी, यानी कि पर सीट कंपटीशन 3 हो जाएगी फिजिकल क्वालिफाई करने के बाद, ठीक है। गौर करिएगा, यानी कि आपको यदि फाइनल सिलेक्शन लेना है तो 3 कैंडिडेट से आगे होना पड़ेगा। चलिए उसके बाद देखेंगे यहाँ पे कितना कंपटीशन आ गया, पर सीट, पर सीट 3 कंपटीशन आ गया। कितना आ गया? 3 कंपटीशन, यानी कि दस हज़ार छः सौ नवासी कैंडिडेट जो पीटी के लिए क्वालिफाई किए थे उसमें सीट कितना तीन हज़ार पैंतीस सौ तिरसठ था ना, इससे डिवाइड करेंगे तो 3 पर सीट 3 कंपटीशन हो जाएगी। यानी कि जो फिजिकल क्वालिफाई कर लेगा वो लगभग 75% समझिए उसका हो गया है, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं। इस कट ऑफ से पहले लोग चर्चा कर रहे थे प्रीवियस ईयर कट ऑफ इतना गया था तो इस बार कैसे हाई चला जाएगा। तो देखिए प्रीवियस ईयर कट ऑफ से हम तुलना नहीं कर सकते हैं, वैकेंसी भी अलग है। प्रीवियस ईयर कट ऑफ जो पहली बार इससे पहले गया था पटना का या हाजीपुर ECR जोन का, वो जनरल के लिए 77, ओबीसी के लिए 73, एससी के लिए 61, एसटी के लिए 58 था। ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन था, ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन में जैसे कि पता है हम सबको लगभग 8 से 30 नंबर तक बढ़ा था, 30-35 नंबर तक भी गया था, 5 नंबर भी किसी का 2 भी नंबर भी बढ़ा था, कबड्डा भी था। तो इस हिसाब से नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ा था। उसके बाद ये फाइनल कट ऑफ था, ये किसके लिए, ठीक है, 2018 में जो वैकेंसी निकली थी उसके लिए कट ऑफ है, उसका कट ऑफ है। ये कट ऑफ नॉर्मलाइजेशन है। इस बार परसेंटाइल बेसिस होगा, नॉर्मलाइजेशन भी होगा तो 4 मार्क्स 5 मार्क्स बढ़ने को बढ़ेगा, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। आप बहुत सारे लोग कहते हैं कि नॉर्मलाइजेशन नहीं है इस बार, मार्क्स नहीं बढ़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्त। आप देख सकते हो कि रेलवे द्वारा जो नोटिफिकेशन दिया गया है उसमें क्लियरली बताया गया कि नॉर्मलाइजेशन होगा किस आधार पे होगा वो फार्मूला दिया गया है। फाइनल सिलेक्शन तो परसेंटाइल बेसिस ही होगी, लेकिन नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स बढ़ेगा घटेगा, चार पाँच नंबर, सात नंबर, पाँच नंबर मैक्सिमम, पाँच छः नंबर बढ़ेगा, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद हम चर्चा करेंगे सेफ स्कोर के बारे में। इस बार सेफ स्कोर क्या रहने वाला है, तो आपने कंपटीशन भी देख लिया फाइनल सी बी टी क्या नाम है इसका, पीटी के लिए, उसके बाद मेरिट पीटी के बाद भी कंपटीशन देख लिया आपने। तो सिलेक्शन कितने पे होगा, तो सिलेक्शन कितने पे होगा आप नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। सिलेक्शन यदि आपका मार्क्स ये आ रहा है तो आज के बाद कटअप मत देखो, बस फिजिकल के लिए लग जाओ आराम से, क्योंकि इससे ज़्यादा कटअप नहीं जाएगी। मैंने ताल ठोक के पहले ही बता दिया, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि ताल ठोक के इससे ज़्यादा कटअप नहीं जाएगी तो नहीं जाएगी, बता दिया। बस आपका यदि आप जनरल से हो, ये जो बता रहा हूँ मैं ये रॉ स्कोर है, याद रखना इसे, यानी कि आपका निगेटिव काट करके इतना होना चाहिए तभी श्योर हो। अब ये मत मत कहना कि मैंने इतना अटैम्प्ट किया है तो इतना आ रहा है, नहीं, कट ऑफ दो चार नंबर एक्स्ट्रा भी जा सकता है, सतहत्तर चली जाएगी तो पचहत्तर, सतहत्तर, अस्सी, तो आप बोलिएगा कि नहीं नहीं आपने सत्तर बताया था, ऐसा नहीं है। ये रॉ स्कोर है, मैं अभी बता रहा हूँ, सेफ स्कोर है, क्लियरली सुनिएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। ये सेफ स्कोर यानी कि रॉ मार्क्स है आपका। यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपका निगेटिव काट करके सत्तर मार्क्स आ रहा है, यानी कि आपको लग रहा है कि मेरा सत्तर मार्क्स आ जाएगा, प्लस माइनस टू रखा है मैंने, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, यानी कि दो नंबर नीचे भी जा सकता है, दो नंबर आगे भी जा सकता है, ठीक है। ये रॉ स्कोर बता रहा हूँ मैं। तो आप अभी से फिजिकल के लिए आराम से लग जाओ। उसके बाद ओबीसी से कैटेगरी से यदि बिलोंग करते हो तो आपका रॉ स्कोर 67 प्लस माइनस टू है, यानी कि रॉ स्कोर आपने अटेम्प्ट जो भी किया हो, नब्बे किया, पचासी किया, सत्तर किया, पचहत्तर किया, साठ किया, सड़सठ किया, यदि निगेटिव काटने के बाद यदि आप 67 रॉ स्कोर ला रहे हो प्लस माइनस टू, दो नंबर कम भी है, दो नंबर ज़्यादा भी है, तब भी आप अभी से फिजिकल के लिए लग जाओ। क्योंकि देखिए हम बताएंगे बाद में, उससे पहले चर्चा कर लेते हैं। पिछली बार ई डब्ल्यू एस कैटेगरी नहीं था, लेकिन इस बार ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हो, Rrc Hajipur से आपने अप्लाई किया है, तो आपका cut off sixty five plus minus two रहने वाली है। सौ परसेंट नहीं, हज़ार परसेंट, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी। कट ऑफ नहीं है ये, सॉरी, सेफ स्कोर यानी कि रॉ मार्क्स है, ठीक है। यदि आपका इतना आ रहा है तो गारंटी आप लग जाइए। जैसा कि मैं बता रहा हूँ, आपने अटैम्प्ट किया होगा, किसी स्टूडेंट ने अटैम्प्ट किया होगा सत्तर क्वेश्चन, अस्सी क्वेश्चन, अस्सी क्वेश्चन अटैम्प्ट किया, उसको लगता है कि नहीं मेरा दस बारह क्वेश्चन गलती हो गया था, बारह क्वेश्चन गलती हो गया, यानी कि पहले तो अस्सी अटैम्प्ट किया था वो, बारह क्वेश्चन गलती हो गया तो सिक्सटी एट उनका सही हुआ, सिक्सटी एट तो सही हुआ, बारह क्वेश्चन के बदले में जो निगेटिव मार्क्स कटा वो कितना कटा, चार नंबर, यानी कि सिक्सटी एट में चार और माइनस हो जाएगा तो कितना हो गया, सिक्सटी फोर मार्क्स। यदि आप ई डब्ल्यू से हो और सिक्सटी फोर मार्क्स भी है आपका, तो आप आराम से लग जा सकते हो फिजिकल के लिए।
तैयारी कर सकते हो। ये है raw marks for physical. I am not telling you about the final merit, okay. I am telling, I am discussing here only the physical efficiency test. This is the raw scope and say safe score, and uh, normalization will be uh, the final result will be depend on normalization and the percentile basis. चलिए तो हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में कि आखिर एस सी कैटेगरीज के लिए कटअप क्या रहने वाली है, मतलब यानी कि सेफ स्कोर क्या रहने वाली है। आपने जो भी अटैम्प्ट किया हो, नेगेटिव काट के यदि आपका मार्क्स 59 पॉइंट प्लस माइनस 2 बन रहा है तो आप फिजिकल के लिए तैयारी कर सकते हो। एस टी कैटेगरी में वही है, बस 55 point fifty five plus minus two यदि आपने स्कोर रॉ स्कोर किया है, आपका रॉ स्कोर आ रहा है इतना काट करके, नेगेटिव काट करके, तो आप फिजिकल के लिए आराम से लग सकते हो। अब मैं फिर से बता रहा हूँ, जो जो मेन कन्फ्यूज़न पॉइंट है, जो आपने ये कटअप बता दी, नहीं मैंने कटअप नहीं बताया, ये रॉ स्कोर है, यानी कि इतना आपका यदि आ रहा है काट करके तो आप फिजिकल के लिए आराम से लग सकते हो। तो फाइनल ये जो डिपेंड करेगा, फाइनल डिपेंड करेगा किस पे। अब देखो यहाँ पे शॉकिंग न्यूज़ है, शॉकिंग न्यूज़। अब ये देखो शॉकिंग न्यूज़, अब ये पंचानवे प्लस माइनस टू क्या है? Your percentile after percentile या after normalization your percentile must be lie above 95 plus minus two। इसका मतलब ये हुआ कि जो नॉर्मलाइजेशन होगा, मान लीजिए आपका ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है 55 है, नॉर्मलाइजेशन होने के बाद ये हो पाँच मार्क्स बढ़ गया, ये चला गया सत्तर, तो आपका कट ऑफ कितना चला गया 69 या 70, इतना आपका कट ऑफ चला गया सेवेंटी। कट ऑफ बता रहा हूँ, कट ऑफ बता रहा हूँ, ये सेवेंटी कट ऑफ चला गया। तो आपका सेफ स्कोर कितना था 65, पाँच मार्क्स बढ़ा सेवेंटी हो गया। तो ये सेवेंटी जो है तो ये डिपेंड करेगा, कट ऑफ डिसाइड करेगा और डिपेंड करेगा परसेंटाइल पे, यानी कि सेवेंटी से ऊपर मात्र पाँच परसेंट स्टूडेंट ही होनी चाहिए, यानी कि सेवेंटी से ऊपर केवल आपके जोन में, जैसे कि दस हज़ार छः सौ नवासी स्टूडेंट जो है उसमें केवल पाँच परसेंट जो है वो आपसे ऊपर रहनी चाहिए, ठीक है। यदि आप 95 परसेंटाइल आपका आता है, जैसे कि सौ मार्क्स, इसको भी सही से चर्चा कर लेते हैं। प्लस माइनस टू मैंने बता दिया है, जैसे कि आपने इसको आपके यार सौ सीट है आपके जोन में, ठीक है, और आपका मार्क्स है नाइन्टी और आपसे आगे केवल तीन स्टूडेंट ही आगे हैं, आपसे आगे केवल तीन ही स्टूडेंट है, ठीक है। तो आपसे आगे जो पहला स्टूडेंट जो सबसे ज़्यादा मार्क्स होगा उनका परसेंटाइल जो होगा हंड्रेड परसेंटाइल होगा, भले ही उनका तिरानवे मार्क्स है मान लीजिए, लेकिन वो परसेंटाइल कितनी है सौ परसेंटाइल। कटअप डिसाइड होगी इसी से, यानी कि सीट से, लेकिन सीट कितनी है सौ सीट है, तो सौ सीट है, एक हज़ार स्टूडेंट क्वालिफाई किया है, एक हज़ार स्टूडेंट क्वालिफाई किया है, सौ सीट है, तो सौ सीट का ही सिलेक्शन होगा। इसमें बहुत सारे कैटेगरी होंगे। चलिए मैंने मान लिया कि ये यू आर का केवल कैटेगरी है, ठीक है, केवल यू आर का कैटेगरी है, तो यू आर सौ का सिलेक्शन चाहिए इसमें, ठीक है। क्वालिफाई कितना किया पीटी के लिए, इसका तीन गुना हम ले लेते हैं, ऐसे तीन सौ ले लेते हैं, बढ़िया रहेगा। आ, एक मिनट फिर से मान लीजिए, इसको सही समझ लीजिए, तीन सौ कैंडिडेट क्वालिफाई किया, सौ सीट है केवल, ठीक है, सौ सीट है, तो लेना कितना है सौ को, क्वालिफाई कितना किया है तीन सौ। तो आपसे आगे यदि आपका नाइन्टी मार्क्स है तो आपसे आगे केवल कितना स्टूडेंट रहनी चाहिए, आपसे आगे, तो आपसे आगे आ, आप यानी कि इस सौ के अंदर लाई होनी चाहिए, मतलब इस सौ के अंदर आप आ, आपको आना चाहिए। यानी कि सौ कैंडिडेट का मैक्स, इसमें किसी का नाइन्टी फाइव मार्क्स होगा, किसी का नाइन्टी एट हो सकता है, किसी का सेवेंटी होगा। तो इस हिसाब से जो इसका मिनिमम मार्क्स होगा सौ स्टूडेंट में और मैक्सिमम जो होगा इसके बीच आपको रहनी चाहिए। यानी कि यदि सेवेंटी मैक्सिमम स्कोर है सौ स्टूडेंट, सेवेंटी पर सौ स्कोर, सेवेंटी से एक मिनट, सेवेंटी से नाइन्टी के बीच में सौ स्टूडेंट यदि पुर जाता है, टोटल आ जाता है, तो तभी आप क्वालिफाई कर पाओगे, क्योंकि इसी के बीच में जिसका मार्क्स होगा, ये एग्जाम्पल बता रहा हूँ, उसी का सिलेक्शन होगा। बाद बाकी जितने भी सेवेंटी से नीचे रहेगा, सेवेंटी सिक्स नाइन पॉइंट नाइन क्यों ना रहे, वो सब फेल कर जाएंगे। यानी कि परसेंटाइल का मतलब ये हुआ कि अंतिम से, यानी कि सौ जो परसेंटाइल बता रहा हूँ, तो अंतिम से कितने परसेंट तक लेना है, यानी सीट कितनी है, सीट कितनी है, सीट है टोटल हंड्रेड, सॉरी क्वालिफाई किया है एक सौ, सीट कितनी है फाइव, गौर से देखिएगा, सीट है फाइव, तो केवल फाइव ही कैंडिडेट को लेनी है फाइनल के लिए। इसका यदि तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो पंद्रह कैंडिडेट को लेनी है, किसके लिए, पीटी के लिए। तो यही पंद्रह कैंडिडेट परसेंटाइल में आएगी। ये पंद्रह कैंडिडेट यानी कि पचासी एबव, एबव यानी कि इससे नीचे जिसका रहेगा वो आउट है एग्जाम से, ठीक है। तो इसके बीच में ये आता है, लाई करता है, तो बस केवल इन्हीं का सिलेक्शन होगा, इनका सिलेक्शन कभी नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट डिटेल में बताएंगे दूसरे वीडियो में परसेंटाइल, नहीं तो बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो आप देख सकते हो किसी भी यूट्यूबर का, एजुकेटर का, जो परसेंटाइल क्या होता है सही से। लेकिन हम मैं यही कहूँगा कि परसेंटाइल आपको देखने की कोई आवश्यकता नहीं, आप सेफ स्कोर, रॉ स्कोर देख लो अपना, इतना हम आ रहा है तो निश्चिंत हो जाइए। चार पाँच नंबर निश्चित बढ़ेगा, ज़्यादा नंबर नहीं दिखेगा। और फिजिकल के लिए अभी से क्वालिफाई तैयारी में लग जाइए, क्योंकि फिजिकल में भी तो वो तीन में से दो को डिस्क्वालीफाई करना है, केवल एक को लेनी है। तो कंपटीशन वहाँ भी टफ है, वन बाई थर्ड कंपटीशन है, वन बाई थर्ड कंपटीशन है, यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट स्टूडेंट को सिलेक्शन नहीं होगा, पच्चीस परसेंट का ही सिलेक्शन होगा। इसीलिए फिजिकल में भी अभी से लग जाइए, ज़्यादा कटऑफ नहीं देखिए। ई सी आर का ये कटऑफ था और आशा करते कि अच्छा पूरा बढ़िया से आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद कोई कटऑफ देखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ये कटऑफ वैसे नहीं बना है, सारा सब कुछ डेटा एनालाइज करके सारा कटऑफ बना है। आप इसको फिर से देख सकते हो सही से, दोबारा वीडियो देख सकते हो सही से, कितना सीट है, कितना परसेंट कंपटीशन है, कितना एक्चुअल कंपटीशन है, सारा सब कुछ इसमें पोस्टमार्टम किया गया है। तो ये इसीलिए कह रहा हूँ कि कट ऑफ ज़्यादा देखने में टाइम बर्बाद नहीं करनी है। यदि आपका कोई सिलेबस कमज़ोर है तो आप उसमें भी ध्यान दीजिए, फिजिकल की तैयारी करिए, क्योंकि नेक्स्ट वैकेंसी आने वाली है चौबीस से पहले तेईस में, जो कि लगभग में एक डेढ़ लाख वैकेंसी होगी, देखने को मिलेगा। डेढ़ लाख पे प्लस भी हो सकता है क्योंकि इलेक्शन है, इस बार ज़रूर देखेगी। खास करके टेक्निकल डिग्री वाले के लिए आई टी आई यदि आपने कर लिया तो उसके लिए ए एल वी का वैकेंसी भी आने वाली है, ए एल वी टेक्नीशियन का बहुत सारे ऐसे वैकेंसी है। यदि आप बिहार से बिलोंग करते हो तो बिहार से भी बहुत सारे वैकेंसी देखने को मिलेगा। तो बस अभी से लग जाइए, अपना सिलेबस भी कंप्लीट करिए जो भी छूटा हुआ है, और फिजिकल की तैयारी करते रहिए, क्योंकि नौकरी का कोई समय समय नहीं, सीमा नहीं है। आप जितना आगे बढ़ोगे उतना आपके लिए फ़ायदा होगा। यदि आपने लेवल वन को क्वालिफाई किया, लेवल टू क्वालिफाई किया, तो लेवल सिक्स तक जाने में आपको कम से कम दस साल लग जाएगी वैसे। इसीलिए तैयारी करती है, तैयारी के भरोसे यदि आप चलते हैं तो बहुत ही शॉर्ट टाइम में आप अपने मुकाम तक पहुंच जाएंगे। तो ये रहा आज का कट ऑफ Rrc Hajipur का। इसके बाद कोई कट ऑफ नहीं आएगी, आएगी लेकिन वेस्टर्न नेक्स्ट जो कट ऑफ आएगी वेस्टर्न मुंबई की आएगी, फिर सिकंदराबाद की आएगी। तो बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट फाइनली करेंगे कि प्लीज़ सब्सक्राइब यदि आपने नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब करिए, कम से कम यार सपोर्ट करिए, पाँच लाख लोगों तक भेजिए, उनको बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसा होता है कि मतलब स्टूडेंट देखते हैं कि इतना सब्सक्राइबर है सौ डेढ़ सौ के आसपास, तो ये क्या मतलब बताएगा, वो चला जाता है। इसीलिए बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरा भी मन लगेगा इसमें, थोड़ा सब्सक्राइबर ज़्यादा रहेगा तो व्यूज़ रहेगा तो शेयर करिए please. Thank you very much. आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। जय हिंद, जय भारत।